Guys welcome to our YouTube channel. Guys एक बार फिर से आपका अपने इस परिवार में स्वागत है। गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं UP NHM 17000 ज्वाइनिंग को लेकर। गाइस बड़ी खबर निकल के आई है कि joining letter मैक्सिमम लोगों को मिलना अब शुरू हो गया है, ठीक है। मैक्सिमम लोगों को joining letter मिलना शुरू हो गया है आज के डेट से, ठीक है। तो वो सब हम डिस्कस करने वाले हैं और किसको कौन सा सेंटर मिल रहा है ये सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे। अब आपको ये ज्वाइनिंग पत्र जो मिल रहा है, joining letter मिल रहा है, ये ले जाकर आपको कहाँ पर रिपोर्ट करना होगा, ठीक है, कहाँ पे रिपोर्ट करना होगा ये सभी डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ ये भी डिस्कस करने वाले हैं waiting list kab clearhogi और staff nurse का distric allotment kab आने वाला है। जैसा आप सभी लोग जानते हैं आज की डेट में हमने ट्विटर कैंपेन रखा था, आप सभी लगभग बहुत से लोगों ने ट्वीट किया, ठीक है, रीट्वीट भी किए एक दूसरे का, ट्वीट भी हुए हैं, लगभग हज़ार के आसपास, 500 के आसपास ट्वीट भी हुए हैं। तो क्या अपडेट निकल के आया, कुछ अपडेट निकल के आया कि नहीं, ये सब कुछ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले गाइज आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक देखेंगे। तो चलिए गाइज देरी किए बिना हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइज देखिए अभी जैसा आपको हमने वीडियो में इसके पहले कई वीडियो में हमने बताया था कि आपके joining letter 20 के बाद आपको कॉल आना शुरू हो जाएगा कि आप आके अपना joining letter लें, फिर अपना जाकर नियुक्ति को नियुक्ति कर लें, नियुक्ति ग्रहण करें। तो देखने वाले हैं हम यहाँ पे मैक्सिमम लोगों को। देखिए ANM के लगभग तो इसके पहले भी ANM के जो कैंडिडेट हैं इसके पहले भी आपका लगभग 10 फरवरी या जिस दिन आपका ऑफर ये ऑफर लेटर जारी हुआ था उसके बाद डॉक्यूमेंट जैसे ही अब कहीं कहीं पे कई जिलों में तो तुरंत ज्वाइनिंग दे दिया गया था। तो जैसे जैसे उनको शॉर्टेज था जिस जगह पे जैसे जिलावार उसी के हिसाब से ये लोग ज्वाइनिंग ले लिए थे। तो अब मैक्सिमम लोगों का अभी देखिए आज की ही डेट से मैक्सिमम लोगों का लगभग इतना मान के चलिए 10 से लेकर 20% लोगों का ज्वाइनिंग तो आज के डेट में हो गया है। तो आपका ज्वाइनिंग कब होने वाला है और joining letter मिलने के बाद आपको कहाँ पे क्या रिपोर्ट करना होगा, तो पहले हम देख लेते हैं। यहाँ पे जो joining letter मिला है उसी के माध्यम से समझते हैं चीज़ें क्या हैं। देखिए ANM के कैंडिडेट हैं ये, ठीक है, ANM के कैंडिडेट हैं और इनका ये joining letter है। चीज़ें क्या लिखा है इस पे देख लीजिए, ऊपर ये सभी चीज़ें डेट मेंशन हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं राज्य कार्यक्रम प्रबंध इकाई राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश, ठीक है। और यहाँ पे दिनांक जिस दिन जिला जिला अलर्ट जिला अलर्ट किया गया था 25/1/2024 के क्रम में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत ANM MH, ठीक है, MH मतलब इनका प्रोग्राम है मैटरनल हेल्थ के पद पर तैनाती निम्न अनुसार की जाती है। तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन नंबर दिया गया है, ठीक है, कैंडिडेट का नाम है, डेट देखिए, अब देखिए यहाँ पे कंफ्यूजन इस चीज़ को हो जाता है कि ये जो डेट है ये आपका जो डेट है इसी डेट से आपका सैलरी काउंट होगा, ठीक है, इसी डेट से आपको सैलरी मिलने वाला है। और देखिए इनके ब्लॉक का नाम क्या है, उच्च गांव, ये जो इनका सी जो इनका CSC है, ठीक है, जो इनका सीएससी है उनके सीएससी का नाम उच्च गाँव है, ठीक है। अब देखिए गाइज, और उपकेंद्र, अब ये उपकेंद्र क्या होता है इस चीज़ को भी समझ लेते हैं। जो भी एएनएम के कैंडिडेट हैं प्लीज़ आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए, फिर कंफ्यूजन नहीं तो आपको रहेगा कि सर कहाँ पे जाएं, क्या करना है क्या नहीं करना है, कमेंट ही करेंगे, ठीक है। तो एक बार समझने की कोशिश करें, हम कोशिश करते हैं आपको डिटेल में अच्छे से समझाएं। वो अलग बात है आप लोग ना समझे तो भाई आप लोग तो, तो चाहते हैं चमकता चीज़ आपको सोना दिखाई देता होगा। भाई हमारी वीडियो की क्वालिटी अच्छी नहीं होती लेकिन कंटेंट में दम रहता है, चीज़ें समझाते हैं जितना अच्छे तरीके से हम समझा लेते हैं शायद आ, कोई ही आपको समझा पाता होगा। तो गाइस देखिए ये ब्लॉक का नाम है सीएससी को जो है, अब ये इसी सीएससी के अंतर अंतर्गत उपकेंद्र आता है भैया। अच्छा ये ड्यूटी आपको यहाँ करना है कि ये जो उपकेंद्र लिखा है यहाँ पे करना होगा, तो चीज़ें समझने की कोशिश करिए। देखिए सीएससी क्या होता है और उपकेंद्र क्या होता है, सीएससी और ये उपकेंद्र, ठीक है, उपकेंद्र। अब देखिए गाइस आपको सबसे पहले जो ऑफर लेटर जो मिलेगा आपको इस सीएससी पे रिपोर्ट करना होगा, ठीक है। देखिए सीएससी पे रिपोर्ट करना होगा, सीएससी पे रिपोर्ट करेंगे लेकिन ड्यूटी आपको यहाँ पे नहीं दिया जाएगा, आपको उपकेंद्र। अब ये उपकेंद्र क्या होता है, तो उपकेंद्र देखिए तीन चार गांवों का एक होता है मिला के, तीन चार गांवों का मिलाकर देखिए एक बनाया जाता है उपकेंद्र, जहाँ पे टीकाकरण होता है। अब टीकाकरण जब इसी उपकेंद्र में जाके आपको करना होगा, आ, आपको हेल्प कौन करेगा वहाँ पे, आशा हेल्प करेगा, आशा हेल्प करेंगी। मैंने इसके पहले भी वीडियो में बताया था कि आपको चीज़ें हैं जो आशा के आपके अंडर में आशा रहेंगी और चार पांच गांव आपको मिलेगा, ठीक है। हर गांव में एक अलग से जो सेंटर टाइप का बना रहेगा कि यहाँ पे टीकाकरण होता है। तो देखिए आपका काम है टीका लगाना और लोगों को इकट्ठा करके जो करके आएंगे वो आशा लेके आएंगे। तो जो भी एएनएम के कैंडिडेट हैं आप लोगों को फील्ड वर्क एक प्रकार से समझ सकते हैं। आपके जहाँ पे आप घर, जो आपका होम गांव है, ठीक है, जो आपका गांव है वहाँ से दस किलोमीटर दूर भी मिल सकता है, पाँच किलोमीटर दूर भी मिल सकता है। अब देखिए आप सीएससी में आप, आप, आप इसी से आइडिया लगा लेंगे जो आपका सीएससी है कितनी दूर पे है, इस चीज़ से ही आइडिया लगा लेंगे जिनको होम डिस्ट्रिक्ट मिला है, तो उसी के हिसाब से चीज़ें आपकी हो जाएंगी। तो और यहाँ पे लिखा भी है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिखा भी है कि आपको अधीक्षक, देखिए यहाँ पे लिखा भी है चिकित्सा अधीक्षक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र उच्चगांव जनपद बुलंदशहर, यहाँ पे रिपोर्ट करना है। कहाँ पे करना है, जो आपके सीएससी के अधीक्षक हैं, ठीक है, जो आपके सीएससी के सीएससी के अधीक्षक हैं, इन्हीं के पास आपको रिपोर्ट करना होगा, ठीक है। यहाँ पे रिपोर्ट कर देंगे फिर ये लोग आपको बताएंगे कि ड्यूटी कब जानी है, कब करना है, क्या करना है। अलग से ग्रुप इनका रहता है, ग्रुप में आपको ऐड कर देंगे, जो भी प्लान रहेगा प्लान के हिसाब से टीकाकरण करवाएंगे। उपकेंद्र में बता दिए, हम बता दिए उपकेंद्र में ही आपको ड्यूटी करना होता है। बाकी और, और सीएससी में कब जाना होता है, सीएससी में जैसे कभी कभी मीटिंग हुआ, ठीक है, मीटिंग हुआ, हफ्ते में एक दिन मीटिंग रहता है, तो आपको ये मीटिंग सीएससी पे करना होता है। ड्यूटी आपको उपकेंद्र पे और सीएससी आपको सीएससी में जो है मीटिंग वगैरह होता है। ये सीएससी ब्लॉक में ही रहता है। अब देखिए गाइज यहाँ पे जो भी जिन लोगों को पीएससी मिलता है वो भी सी अपना ड्यूटी, देखिए पीएससी पे एएनएम वालों नहीं रहते हैं, मैक्सिमम चांस यही रहता है कि जो भी है staff nurse के रहते हैं, एएनएम वाले रहते हैं, लेकिन थोड़ा बाहर उनका फील्ड वर्क क्या फील्ड फील्ड वर्क टाइप का रहता है ड्यूटी टीकाकरण में। तो आप सभी एएनएम जितने भी एएनएम लोग हैं फील्ड वर्क आपको मिलेगा टीकाकरण में, उपकेंद्र मिलेंगे, ठीक है। उपकेंद्र ये जो यहाँ पे लिखा है तैनाती स्थान उपकेंद्र उच्च गाँव, तो यही आपको चीज़ें मिलने वाला है उपकेंद्र ही। तो गाइज उम्मीद करते हैं चीज़ें आप समझ में आ गई होंगी। जिनका भी joining letter आएगा तो आप सभी को joining letter ले जाकर अपने सीएससी में विजिट करना होगा, सीएससी में रिपोर्ट करना होगा, ठीक है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में रिपोर्ट करना होगा, जिसको सीएससी बोलते हैं। अब ये नहीं है कि आप joining letter लेकर जाके उपकेंद्र पहुंच जाएं, ठीक है, नहीं, ब्लॉक में जाना है आपको, अपने सीएससी में रिपोर्ट करना होगा अधीक्षक के, फिर अधीक्षक आपको डिसाइड करेंगे कि आपको ड्यूटी कब से बुलाना है, किस दिन से बुलाना है, क्या करना है, वो सब कुछ शेड्यूल वही करेंगे अधीक्षक आपके। कब ड्यूटी लगाना है, किस दिन क्या प्लान है, वो सीएससी ही, सीएससी के अधीक्षक ही आपका करने वाले हैं। अब देखिए जो भी एएनएम बहन है, अब इन लोगों का ये भी सवाल आएगा कि सर कितने गांव में हो, देखिए आपको मैक्सिमम चार से पाँच गांव मिल सकते हैं, ठीक है। पाँच गांव में टीकाकरण हो सकता है, चार गाँवों में हो सकता है। तो ये अब देखिए अगर चार गांव मिलता है तो आप चार आशाएँ के, देखिए आप मेन रहेंगे, जो भी आशा रहेंगी आप आशाओं का सुपरवाइजर रहेंगे, ठीक है। आप आशाओं का जो सैलरी डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप ही आशाओं का सैलरी का सिस्टम देखेंगे, आप के बिना आशाओं का जो पेमेंट आता है, जो पैसा आता है, ठीक है, आपके बिना सिग्नेचर के उनका पेमेंट वगैरह कुछ नहीं, सब कुछ आप मतलब एक प्रकार से ये बोल सकते हैं कि जितनी आशा रहेंगी, ठीक है, जितनी आशा रहेंगी वो आपके अंडर में रहेंगी, ठीक है। आप आशाओं का सुपरवाइजर हैं। अब ये आशा जो लेंगे आपको मैडम मैडम करके बोलेंगे, मैम मैम करके बोलेंगे, तो चीज़ें सही आपकी बहुत सपोर्ट करती हैं, आपको भी इनका सम्मान करना पड़ेगा ड्यूटी के टाइम, क्योंकि भैया आप जाते हैं तो आपको अच्छे से सुविधाएँ ये देती हैं, बैठने का व्यवस्था करते हैं, सब चीज़ करवाते हैं। फिर गांव वालों को जाके बुला के लाते हैं, जितनी भी महिलाएं रहती हैं, गर्भवती महिला हो, चाहे जो प्लान रहता है उसी के हिसाब से वो जाके बुला के इकट्ठा करके लाएंगे। फिर आपको कुछ नहीं करना है, बस टीकाकरण लगा देना है। जैसा मैंने आपको बहुत बार समझाया है कि देखिए ड्यूटी ज़्यादा नहीं रहती है, तीन घंटे की ड्यूटी रहती है, तीन घंटे चार घंटे में तो सभी लोगों का आप टीकाकरण कर देते हैं, तो बहुत आराम है वर्क। और जब बस यही है कि जिन लोगों का होम district नहीं मिला है उनके लिए थोड़ा समस्या है, बाकी यहाँ पे थोड़ा ये बोल सकते हैं जिन लोगों का होम district मिल गया है, होम ब्लॉक मिल गया है, तो इससे अच्छा जॉब हो ही नहीं सकता। अब देखिए कुछ लोगों का ये भी कमेंट आ, आ रहा था कि सर एएनएम जो भी हैं डिलीवरी पॉइंट पे भी काम करती हैं, हमारे साथ में पुराने लोग हैं। तो देखिए मेन जो होता है डिलीवरी पॉइंट पे होंगी आ, तो क्या रहता है डिलीवरी पॉइंट भी रहता है पीएससी वगैरह पे, तो शॉर्टेज रहता है तो वो रख लेते हैं, लेकिन परमानेंट वही काम नहीं रहता है। फिर कभी-कभी टीकाकरण में भी लगा देते हैं, कभी क्या, तो अपने ज़रूरत के हिसाब से अधीक्षक करते रहते हैं इधर उधर। तो ये मेन जो आपका रोल मेन है टीकाकरण का ही रोल होता है। एएनएम का जो मेन रोल है टीकाकरण का ही होता है। जो शॉर्टेज की वजह से वो कभी डिलीवरी पॉइंट पे लगा देंगे, कभी आपको यहाँ पे लगा देंगे, तो वो अधीक्षक के ऊपर डिपेंड रहता है।
उम्मीद करते हैं चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो joining letter लेकर आपको कहाँ पे रिपोर्ट करना होगा, आपको सीएससी पे रिपोर्ट करना होगा, आप, आप, आपके अपने ब्लॉक पे सीएससी पे रिपोर्ट करना होगा एएनएम वालों का, ठीक है। इसी प्रकार जो भी staff nurse वाले हैं वो भी सीएससी पे ही जाके रिपोर्ट करेंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए चाहे वो पीएससी हो चाहे एससी, क्या आपको मेन चीज़ क्या होता है, देखिए एक सीएससी होता है, एक पीएससी होता है, ठीक है, एक आपका एससी होता है। तो ये सभी ये सभी सीएससी के अंतर्गत ही आते हैं भैया, सीएससी के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं आपके ज्वाइनिंग पत्र मिलने के, आ, ये तो हो गया। अब बात कर लेते हैं आपके waiting list kab clear होंगे, जो भी waiting list में है कैंडिडेट, इनका waiting list kab तक क्लियर होगा। तो गाइस देखिए, अब उम्मीद मैं इसके बाद, इसके पहले भी कई वीडियो में बता चुका हूँ कि मार्च में, मिड मार्च तक, पंद्रह मार्च तक, ये मान के चलिए पंद्रह मार्च तक आपका एएनएम वाले जो भी कैंडिडेट हैं इनका आ जाएगा, ठीक है। इनका पीडीएफ जारी हो जाएगा waiting list का कि इतने लोगों का waiting list clear हो गया है, इतने लोगों का डॉक्यूमेंट, इतने लोगों का डॉक्यूमेंट के लिए बुलाया जा रहा है इतने डेट को, ठीक है। तो अब बात करते हैं staff nurse का distric allotment kab जा, जारी हो होने वाला है। तो आज सभी लोग जानते हैं ट्विटर कैंपेन था, हमने पूरा प्रयास किया और गाइस हम शुरू से ही हमने जैसा आपको बोला है, कमिटमेंट किया है कि जब तक आपकी भर्ती सत्रह हज़ार फुल फिल नहीं हो जाती है आपके लिए प्रयास करते रहेंगे, चाहे वो staff nurse के कैंडिडेट कैंडिडेट हों या लैब टेक्नीशियन को या फार्मासिस्ट के हों, ठीक है। तो देखिए गाइस, अब उम्मीद यही है कि इसी वीक में आने की पॉसिबिलिटी है, बाकी आगे क्या होता है इस वीक तक हम वेट करते हैं। अगर चीज़ें आगे निकल के नहीं आती हैं तो फिर हम एक बार फिर से जाके एनएचएम में, फिर एनएचएम में जाना ही पड़ेगा ज्ञापन देने के लिए, उनसे रिक्वेस्ट ही करना पड़ेगा कि सर हम लोगों के जो भी है आप allotment जारी करें ताकि हम लोगों का भी ज्वाइनिंग हो सके इलेक्शन से पहले, लोकसभा चुनाव से पहले। तो बस इसी वीक तक वेट कर लेते हैं, फ्राइडे तक, गुरुवार तक अगर चीज़ें नहीं हो पाता है फिर हम आपको डेट बताएंगे, हम जाएंगे। अगर आपको भी साथ में चलना होगा तो आप भी साथ में चल सकते हैं। बाकी गाइज जो आपके लिए हम शुरू से प्रयास कर रहे हैं, और देखिए गाइज हम बोलते भी नहीं हैं कि नहीं हमारे चैनल को, अब वो तो पता चल ही जाता है वीडियो को आप इस शुरू से देख रहे हैं, ठीक है, और प्रयास भी कर रहे हैं। अब ये भी हमारा प्रयास है कि एएनएम, देखिए गाइज नोटिफिकेशन जो एएनएम की अभी परमानेंट भर्ती का यूपी ट्रिपल एस सी का नोटिफिकेशन अभी जो आपको एक लेटर दिखाई दिया होगा कि अधियाचन भेजा जा रहा है, तो ये प्रयास के बदौलत ही आया है। जो मैंने प्रयास किया था, जो मैंने जनवरी के महीने में, आप सभी लोग जानते हैं ट्विटर कैंपेन भी, फिर लखनऊ चलो अभियान, इसमें भी वो तो प्रयास हमारे ही द्वारा किया गया था और कोई तो आगे आया नहीं था। जो भी अभी चैनल पे जो कोर्स बेच रहे हैं, जो पढ़ा रहे हैं, बड़ी खुशखबरी दस हज़ार भर्ती, लेकिन दस हज़ार भर्ती नहीं आएगी। मैं सीधा सीधा बोल रहा हूँ, जो भी एएनएम के कैंडिडेट हैं, इतना आप दिमाग में बैठा लीजिए कि आपकी भर्ती दस हज़ार अब आने वाली नहीं है, ठीक है ना, तो आठ हज़ार वाल आने वाली है। आपकी भर्ती चार से पाँच हज़ार के बीच में आने की पॉसिबिलिटी है। तो आपको जो बताया जा रहा है कि दस हज़ार, आठ हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, चार हज़ार आएगी। फिर भी जो आपका कटाप रहेगा उतना ही जाने वाला है जितना दो हज़ार बाईस में गया था, दो हज़ार बाईस वाले भर्ती में गया था। तो आप लोगों के लिए क्लास भी हम कोशिश कर रहे हैं कि मैक्सिमम इतने जितने लोग हमारे चैनल से जुड़े हैं एएनएम बहन, उन सभी का तो सिलेक्शन हो जाना चाहिए और इतनी अच्छी प्रिपरेशन करवा देंगे, कोशिश करेंगे। बाकी आगे क्या होता है वो देखिए गाइज, अब हमारा ये तो मोटू नहीं है कि हम कंटिन्यू यूट्यूब पे ही चीज़ें करें, बस आप लोगों के सपोर्ट की वजह से जितना हो पाता है, चाहे वो वीडियो की क्वालिटी, इसी इसी यही रीज़न है कि वीडियो को क्वालिटी में थोड़ा इशू रहता होगा। फिर आपको कंटेंट कंटेंट में कमी नहीं रहेगा, ये तो मैं दावे के साथ बोल रहा हूँ, कंटेंट में कमी नहीं रहेगा। आपका जिस दिन नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा उसी दिन से कंटेंट पे कंटेंट और ऐसे ऐसे टेस्ट आपको हम टेस्ट के लिए भी पीडीएफ बना के आपको देंगे, आप खुद प्रैक्टिस करेंगे अपने हाथ से, फिर आपका रिजल्ट वगैरह जो है हम ही आंसर की अपलोड करेंगे। आप अपना जैसे हम आपको पेपर दे देंगे, ठीक है, आप पेपर हल करके अपना आंसर जो भी चीज़ें रहेगा एक कॉपी में लिख के और ग्रुप में भेजेंगे, फिर हम आपको आपका रिजल्ट बताएंगे कि आपका इतना नंबर आया है, एक एक कैंडिडेट का बताएंगे। ये नहीं है कि पूरा हम एक ही ग्रुप में भेज दें कि आप लोग खुद से मिला के लीजिए, नहीं, हम मिलाएंगे खुद आपने कौन सा सॉल्व किया है, ठीक है, और आंसर क्या है, तो हम आपका रिजल्ट खुद ही बताने वाले हैं। तो अच्छा सब कुछ सोचे हैं आपके बारे में, बस थोड़ा समय लग रहा है, लेकिन बेहतर करेंगे आपके लिए, जैसा बोले हैं वैसा करेंगे और वैसा करते भी हैं गाइस, ऐसा नहीं है कि हम बोल देते हैं तो नहीं करते हैं, ऐसा करते भी हैं। उम्मीद करते हैं चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। आप वीडियो को लाइक करना चाहते हैं तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।